गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और अब मैं छत पे थोड़ा सा लेट आती हूँ जब धूप आ जाती है तब, और नीचे का जब तक काम निपटा लेती हूँ तो ब्रेकफास्ट वगैरह सब मैंने बना लिया था। उसके बाद मैं छत पे आई हूँ जल चढ़ाने, एटलीस्ट धूप तो दिख जाए। और धूप अभी बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं आई है और Winters है तो इसमें तो ये है कि अगर जहाँ धूप दिखती है वहाँ ठीक लगता है, बाकी तो ठंड ही। तो अब मैं नीचे आ चुकी हूँ और नीचे आके आज मुझे यहाँ पे थोड़ा सा काम है, Kitchen में घी बनाना था। तो ब्रेकफास्ट वगैरह मैं इन लोगों का पहले ही बना चुकी हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि अभी लंच के लिए इन लोगों से पूछती हूँ क्या खाएंगे, तो लंच बना दूँगी उसके बाद बनाऊँगी। तो फिर आज कमल जी ने बोला कि लंच उन्हें कुछ और खाना है <laughs> जो हम लोगों के यहाँ का होता है ना, चूड़ा दही चीनी। एक्चुअली मकर संक्रांति में बहुत ज़्यादा ठंड थी तो इसलिए वो खा नहीं पाए थे, सिर्फ खिचड़ी खाई थी उस दिन, तो इसलिए उन्होंने बोला। और ये घी जो मैं बनाती हूँ मिक्सी में बनाती हूँ, पहले तो हाथ से बनाती थी, अब मिक्सी में बनाती हूँ, थोड़ा सा पानी डाल के और चला देने से ये मक्खन निकल जाता है अलग और छाछ अलग। तो एक्चुअली घी ख़त्म हो गया था और फिर मुझे याद आया कि अभी मुझे थोड़ा सा काम है घी का, और आलस के चक्कर में यहाँ पे मतलब वो मिलता नहीं है और चांदनी चौक से कमल जी लाते हैं तो उनको भी time नहीं लगा, वो भी भूल जाते हैं। तो मैंने सोचा जब तक अभी कुछ दिन चल जाएगा फिर बना लेती हूँ, उसके बाद मंगवा लेंगे। तो और थोड़ा सा मक्खन मैंने निकाल के अलग से रख दिया है यश के लिए। और जब भी मैं बनाती हूँ तो ऐसे मक्खन बना के ही रख देती हूँ, घी नहीं बनाती हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा बनता नहीं, क्योंकि हम लोग रेगुलर दूध नहीं लेते हैं। तो ये बन रहा है, पिघल रहा है। और घी बनाने में सबसे अच्छा मुझे लगता है जो घर का जो छाछ होता है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है, क्योंकि बाज़ार से हम लाते हैं तो उसमें कितना भी कुछ हो वो टेस्ट नहीं आता है। और आप लोग कैसे बनाते हैं घी बताना। और उसके बाद ये तिल के मुझे कुछ लड्डू बनाने थे। ये मकर संक्रांति में तो मैं नहीं बना पाई, एक तो ठंड भी थी उस दिन और दूसरा उस समय मुझे थोड़ा ज़्यादा काम था, और जो बाज़ार का होता है वही हमने मंगवाया था। लेकिन मैंने सोचा ये तिल मैंने भून के रख लिया था, साफ़ भून के कह रही हूँ, धो के रख लिया था, भुनना बचा हुआ है इसको, इसको ड्राई रोस्ट करूँगी और फिर बनाऊँगी तिल के लड्डू, क्योंकि ये बच गए थे। और जो हम लोग के यहाँ जो चुरलाई बोलते हैं उसका बनाते हैं पोहा का, तो वो भी बनाना था, लेकिन वो अभी देखती हूँ किसी दिन <laughs> बनाऊँगी। और अभी तो ठंड है तो ठंड में तो ये है कि Kitchen में आप कितनी देर भी खड़े रहो time का पता नहीं, मतलब time का कह रही हूँ, गर्मी नहीं लगती। और गर्मियाँ आ जाएंगी फिर उसमें तो दो घंटे भी अगर Kitchen में खड़े हो जाओ लगता है बहुत देर हो गए। और मैंने थोड़ा सा नारियल ग्रेट कर लिया है, थोड़ा सा बादाम काट लिया है, इलायची का पाउडर है ये, ये घर में पीसा था। और ये तिल मैंने भून के रख लिया है और ये घी बन चुका है। और उसके बाद ये यश के पनीर के पराठे, दही, अचार और मक्खन, ये यश का है। और कमल जी को आज ये खाना था, चूड़ा, दही, चीनी और अचार। ये टिपिकल मिथिला का वो होता है, बहुत ही ख़ास माना जाता है चूड़ा दही चीनी। तो ये और यश अपने पनीर के पराठे खा रहा है, फिर मैंने भी वही खा लिया।
थोड़ी देर के लिए किचन से ब्रेक लिया है, अब छत पे जा रही हूँ। और हम में से बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है स्किन पे जो छोटे छोटे स्पॉट्स हो जाते हैं, अनइवन स्किन टोन, और ख़ास करके अभी के टाइम में जैसे भी मैं छत पे बहुत ज़्यादा टाइम बिताती हूँ तो मेलानिन की वजह से भी स्किन में हमें मतलब अलग अलग जगह पे स्पॉट्स नज़र आने लग जाते हैं। मतलब रीज़न चाहे जो भी हो, लेकिन पिगमेंटेड स्किन या अनइवन स्किन टोन या दाग धब्बे वाले स्किन अच्छी नहीं लगती है, उससे हमारी एज भी ज़्यादा लगती है। और जैसे कि हमारा धूप में ज़्यादा देर रहना या पोल्यूशन की वजह से पिगमेंटेशन के साथ साथ एजिंग के साइंस भी नज़र आने लग जाते हैं, जैसे फाइन लाइंस, रिंकल्स वगैरह। रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं, पर उसका सोल्यूशन इतना डिफिकल्ट नहीं है। उसके लिए मेरे पास है Mamaearth का bye bye blemishes face cream. तो पहले मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट बता देती हूँ। ये दो मेन इंग्रेडिएंट हैं, विटामिन सी और मलबरी एक्सट्रैक्ट।
तो Mamaearth का है तो ये इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, कोई भी मिनरल ऑयल नहीं है और ये हर टाइप के स्किन के लिए सूटेबल है। और Mamaearth की वेबसाइट से अगर आप कुछ भी परचेज़ करते हैं तो आपका हर एक ऑर्डर एक प्लांट से लिंक किया जाता है। और बाय the year 2025 Mamaearth का एम है कि एक मिलियन प्लांट्स लगाने का। और Mamaearth plastic positive Indian brand है। और ये क्रीम मैं लगा रही हूँ तो ये बहुत ही लाइट वेट क्रीम है, नॉन ग्रीजी है, तो इसमें ये भी टेंशन नहीं है कि चिपचिपा होगा। और मैंने लगा लिया है, मेरी स्किन मुझे काफ़ी बेटर लग रही है।
और उसके अलावा डार्क सर्कल ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से हमारी स्किन कितनी भी अच्छी हो, लेकिन डार्क सर्कल की वजह से हमारी स्किन अच्छी नहीं दिखती, फेस अच्छा नहीं दिखता और हम बीमार बीमार से लगते हैं। तो उसके लिए Mamaearth के पास है ये bye bye dark circles cream. और ये क्रीम बहुत ही जेंटल है क्योंकि Mamaearth की है, तो आप निश्चिंत हो गए इसको यूज़ कर सकते हैं। ये सिलिकॉन और पैराबिन फ्री है और हर टाइप की स्किन के लिए सूटेबल है और डर्मेटोलॉजिस्ट द्वारा टेस्टेड है।
आपकी चाहे नींद की कमी की वजह से, चाहे पॉल्यूशन की वजह से या जिस भी वजह से डार्क सर्कल हो, लेकिन बहुत ही आसानी से आप उसको हटा सकते हैं। इस तरीके से आंखों के नीचे एक से दो मिनट तक मसाज करना है, जिससे क्रीम अच्छी तरीके से स्किन में एब्जॉर्ब हो और ये आंखों के नीचे के स्किन को रिजुविनेट करता है।
मेन इंग्रेडिएंट है कुकुम्बर और पेप्टाइड्स। कुकुम्बर सबको ही पता है कि हमारे स्किन के लिए कितनी अच्छी होती है। ये हमारे आंखों के नीचे की त्वचा को सूद करती है और जैसे कि पिगमेंटेड स्किन हो उसको भी आ, सही करती है, पिगमेंटेशन हटाती है और रिलैक्स करती है, जिसकी वजह से डार्क सर्कल्स हमारे धीरे धीरे रिड्यूस होने शुरू हो जाते हैं। तो bye bye blemishes face cream से आपके स्किन के जो दाग धब्बे, फाइन लाइंस, रिंकल्स, उन सबसे आपको छुटकारा मिल जाएगा और आपको एक इवन त्वचा मिलेगी। और दूसरा है ये bye bye dark circle under eye cream. इससे आपकी जो आंखों के नीचे की त्वचा है अगर वो ख़राब हो रही है या डार्क सर्कल्स पड़ गए हैं तो उनको आप नेचुरल तरीके से रिड्यूस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं और धीरे धीरे हटा सकते हैं। और इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है। और इन दोनों चीज़ों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया और मेरा कूपन कोड जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, अगर वो यूज़ करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट और डिस्काउंट मिल जाएगा Mamaearth की वेबसाइट पे।
मैंने Mamaearth की ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि जो भी ऑफ़र्स होंगे, डिस्काउंट होंगे, उसका सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं।
Mamaearth के प्रोडक्ट आपको Amazon, Nykaa, Flipkart, Purplle इन सब पे तो मिल ही जाएगा, साथ में Mamaearth की वेबसाइट पे। और आजकल मैंने देखा है कि कुछ जगह पे Mamaearth के ऑफलाइन स्टोर भी खुल गया। अगर आपके एरिया में आसपास है कहीं तो ज़रूर बताना। और मैं पर्सनली भी Mamaearth के प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, इसीलिए मैं आपको जैसे वीडियो में भी बताती हूँ तो आप लोग मुझे बोलते हो कि आप Mamaearth की वो ऐड करते हो या बताते हो, तो मतलब हो सकता है कई लोगों को लगता होगा क्यों बोलती हूँ, तो मैं, आपने देखा होगा मेरे पास ज़्यादातर चीज़ें Mamaearth की हैं और पर्सनली मैं यूज़ करती हूँ और मुझे मतलब सही लगता है ये ब्रांड, और तभी मैं आप लोगों को भी रिकमेंड करती हूँ। ये नहीं है कि हाँ बस वीडियो के लिए मैं बोल रही हूँ। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर लीजिएगा।
और मैं छत पे पहुँच चुकी हूँ। छत पे आने के बाद ये जो वाइट कलर का कबूतर है, ये एक्चुअली हमने काफ़ी जूम करके दिखाया है, तो <laughs> ये समझ में नहीं आ रहा है ये यहाँ पे क्यों है, और इसके कितने पास भी जाओ ये हट ही नहीं रहा है, या तो ये लग रहा है पता नहीं क्या किसी और प्लानट से आया, और इसके पैरों में कुछ रिंग टाइप की है, और कितने भी इसको पास जाके इसकी वीडियो बना रहे हैं बिल्कुल नहीं हिला। तो अब मैं नीचे आ चुकी हूँ। नीचे आके मैंने चाय बनाई है, और ये चूड़ा दही खाने के बाद दिमाग बिल्कुल ही वो हो गया था, सील, मतलब सील कह रही हूँ, हाँ सील ही हो गया ठंड से। <laughs> तो उसके बाद ये घी जो मैंने अभी तक छाना नहीं था, तो इसको फिर अभी रखना है। ये इस तरह से बन चुका है। और आके बर्तन धो रही हूँ, क्योंकि बर्तन तब धोने की हिम्मत ही नहीं हुई। और ठंड में अगर दही खा लो ना तो बिल्कुल ही मज़ा आ जाता है। और कमल जी को पता नहीं क्या उनको आज चूड़ा दही खाने का था। और उसके बाद ये मैंने ड्रम स्टिक लीव्स का ये बनाया है, चाय बनाई है अपने लिए। Drum stick drum stick leaves को उबाल लिया और उसके बाद पी रही हूँ। इससे थोड़ी सी फ्रेशनेस आ जाएगी, क्योंकि ये दही खाने के बाद तो ऐसा लग रहा है बस सोते रहो या ठंड लग रही है। और ये मतलब बहुत सारे इसके गुण होते हैं, तो ये यश को भी मैं ज़बरदस्ती पिला देती हूँ। उसके बाद अब ये मैंने सोचा कि जार कोई खाली नहीं था कांच का, तो फिर मैंने सोचा कि ये जो पहले घी का जार था इसको साफ़ कर लिया था, इसको सुखा के फिर थोड़ा सा गैस के ऊपर इसको और ज़्यादा सुखा लिया ताकि कोई भी नमी ना रह जाए। तो ये सूख चुका है। अब उसके बाद इसमें ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और ज़्यादा नहीं बनाया, मतलब जितना आ, मुझे लगता है घर में जितनी मेहनत लगती है उस हिसाब से क्वांटिटी कम बनती है। तो फटाफट से इसको ट्रांसफ़र करूँगी, फिर उसके बाद से फिर मुझे वो बनाना है तिल के लड्डू। तो तिल के लड्डू मुझे बनाने थे, तो मुझे उस समय घी चाहिए था और यहाँ पे कोई तैयार नहीं हुआ लाने के लिए, और जो घी मुझे चाहिए था वो यहाँ मिलता भी नहीं है। तो फिर इसलिए हमने डिसाइड किया कि पहले मैं बना ही लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं तिल के लड्डू बनाऊँगी। और ये नारियल जो मैंने ग्रेट किया था इसको मैं थोड़ा सा वो इसमें आग पे भून लूँगी, जैसे कि खुशबू आने लग जाए और थोड़ा मतलब लड्डू फ्रेश रहे ज़्यादा दिन तक। उसके बाद इसमें थोड़ा सा घी डालूँगी, बस इतने से घी के लिए मैंने घी बनाया। <laughs> और उसके बाद गुड़ डाला है मैंने तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम करीब।
ज़्यादा अंदाज़ा नहीं है मुझे वज़न का, लेकिन मैंने अंदाज़े से जैसे एक किलो के पैकेट में से निकाला इतना तो आइडिया है। और उसके बाद ये खुशबू आने लगी इसमें से, नारियल में से। तो जो मुझे मतलब इंग्रेडिएंट जल्दी में समझ आया वो मैं डाल रही हूँ, क्योंकि जब भी मैं बनाती हूँ तो जो सामने दिखता है जो चीज़ वो डालती हूँ। नारियल से खुशबू अच्छी आ जाती है और टेस्ट भी अच्छा, वैसे तिल का तो ऐसे ही टेस्ट अच्छा आता है। और गुड़ को मैंने पिघला लिया है, थोड़ा सा घी डाला था उसमें, पानी वानी नहीं डाला है। और ये पिघल चुका है। और ये गुड़ जो होता है ये वाला, इसका टेस्ट बिल्कुल गाँव के गुड़ जैसा होता है। उसके बाद ये जो नारियल का ये क्या बोलते हैं, ग्रेट किया हुआ नारियल, ये डाल दिया मैंने। और उसके बाद अब मैं डालूँगी इसमें भुने हुए तिल। वैसे मुझे और भी बनाने हैं, लेकिन आज मैं थोड़ा ही बनाऊँगी, बहुत ज़्यादा नहीं बनाऊँगी। और और भी चीज़ें बनानी है, लेकिन अभी ठंड है तो ठंड में आप पूरे दिन भी Kitchen में खड़े रहो तो नहीं फ़र्क पड़ता। तभी मैं अभी Winters में ही बना लूँगी, और नहीं तो जैसे मौसम थोड़ा सा गर्म हो जाएगा फिर तो <laughs> लगता है Kitchen से बाहर ही रहो। तो बस इसको मैं फटाफट से जितने तिल को ये गुड़ एब्जॉर्ब कर पाएगा उतना वो करके जल्दी जल्दी लड्डू बना लूँ, क्योंकि यही मेन वो होता है चैलेंजिंग चीज़ कि जल्दी जल्दी से बना लो लड्डू, नहीं तो वो सूख जाएगा। और अगर ये थोड़ा सा ड्राई भी हो जाता है ना बनाते बनाते भी, तो फिर मैं क्या करती हूँ, फटा फटाफट से दूसरे बर्तन में गुड़ को पिघला कर फिर उसमें डाल देती हूँ, जिससे कि अगर ये सूख भी जाए ना तो फिर वो आराम से बन जाता है, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेती। <laughs> और दूसरी बात है कि अगर आप खुद के ऊपर हो, मतलब कोई गार्डियन नहीं है आपके सर के ऊपर कि हाँ ऐसे क्यों कर दिया वैसे क्यों कर दिया, तो फिर आप मतलब सही से कर पाते हो या जो भी गलत भी करते हो कुछ भी करते हो चलता है। नहीं तो अगर जैसे मेरे ऊपर अभी कोई होता बोलने के लिए, जैसे मदर इन लॉ होती, फिर मेरी हिम्मत नहीं होती कि कुछ भी गड़बड़ करूँ। और ये मैंने ज़्यादा गुड़ वाले बनाए, ये थोड़े हार्ड होते हैं, और ये वाले जो कम गुड़ वाले हैं, जो लाइट कलर के हैं, वो थोड़े सॉफ्ट हैं। तो ये मैंने बाद में और गुड़ में डाल के फिर बनाया था, तिल थोड़े से थे और थोड़े और तिल बचे हुए हैं, वो मैं दूसरे दिन बनाऊँगी। तो आज का दिन मेरा ऑलमोस्ट यही सब कार्यक्रम में <laughs> लग गया। मतलब ऐसे देखने में लगता है कि बहुत कम time लगता है, लेकिन करते करते लग ही जाता है time. फिर Kitchen विचन सारा साफ़ किया मैंने, और उसके बाद जो लड्डू थे उनको ठंडा होने के बाद मैं डब्बे में डाल दूँगी। फिर उसके बाद मैंने पराठे का आटा तैयार किया, जो भी घर में घास फूस जो भी चारा था सब डाल दिया मैंने इसमें, और <laughs> हरियाली वाला पराठा बनाया, क्योंकि जल्दबाजी में फिर ना शाम को समझ में नहीं आता, क्योंकि ज़्यादा शाम हो जाएगी या रात हो जाएगी तो फिर उसके बाद तो फिर लगेगा बस रज़ाई में घुस जाओ। और ये मैं बना रही हूँ आलू और गोभी का भुजिया या सूखी सब्ज़ी कह लीजिए। तो बस ये पराठे मेरे हरे नीले पीले जो भी कलर के हैं ये तैयार हो चुके हैं। तो फटाफट से बना लूँगी जल्दी, आ, मतलब ये ज़्यादा time नहीं लगेगा, बस आटा वगैरह तैयार करने में ही time लगता है, घास फूस काटने में। और इसमें खूब सारा धनिया पत्ता भी डाला है मैंने पराठे में। तो यही आज का हमारा सादा सिंपल सा डिनर है।
और उसके बाद मैंने किचन को बर्तन वर्तन धो के निपटा दिया है। तो बस अब जा रही हूँ सोने के लिए। तो आज का व्लॉग बस यहीं तक था। मिलती हूँ आपसे नए व्लॉग में, फटाफट से मिलती हूँ। <laughs> तब तक के लिए बाय बाय।